हेलो फ्रेंड्स, मेरी तरफ से आप सबको दीपावली की हार्दिक शुभकामनाएं। दीपावली का त्यौहार चल रहा है, आप सब लोग अपने अपने परिवार के साथ दीपावली मना रहे होंगे और मैं भी इस वक्त मेरे घर पर हूँ, अपने परिवार के साथ मैं भी दिवाली मना रहा हूँ। तो इस बार दिवाली पर मैंने सोचा कि रेगुलर वीडियो नहीं लाकर एक छोटा सा वीडियो लेकर आऊँ, क्योंकि आप सब लोग काफ़ी बिजी होंगे और आपके पास समय भी नहीं होगा लंबा वीडियो देखने का। तो ये एक छोटा सा वीडियो है जिसमें मैं आपको अपने नए घर का housetour करवाऊंगा। मैंने नया घर खरीदा है तो मैंने सोचा ये अच्छा मौका है आपसे कुछ बातें शेयर करने का और एक अच्छी सी अनाउंसमेंट है जो मैं करना चाहता हूँ दिवाली के मौके पर। आप में से काफ़ी लोग खुश होंगे यह अनाउंसमेंट सुन के, क्योंकि काफ़ी लोगों ने मुझसे डिमांड की थी इसके बारे में और मैं काफ़ी समय से सोच रहा था लेकिन मौका नहीं आ रहा था और सही समय का इंतज़ार कर रहा था। तो ये बिल्कुल सही समय है। तो सबसे पहले मैं आपको अपने नए घर का housetour करवाता हूँ और उसके बाद में मैं अनाउंसमेंट करूँगा। तो ये है घर की एंट्री, नेम प्लेट लगी हुई है सोलंकीस और यहाँ पर प्लांट लगे हुए हैं नीचे। ये लिविंग रूम है और उसके पास में आगे किचन है और उस तरफ में वहाँ पर रूम है। ये मेन गेट है जहाँ से हम अंदर आए हैं और ये टीवी यूनिट है और इस तरफ में ये किचन है, मैंने आपको बताया। और किचन के पास में यहाँ पर ये डाइनिंग एरिया है, यहाँ पर हमारा मंदिर है और ये है हमारा मास्टर बेडरूम और सामने हमारी मैडम बैठी है। ये मास्टर बेडरूम का हमारा बाथरूम है। सामने कॉमन वॉश बेसिन है और कॉमन बाथरूम है। ये ये किड्स रूम है, दोनों बच्चे यहाँ पर बैठे हुए हैं। हेलो हेलो दिशान, सामने तो देख लो।
हेलो, देख रहा हूँ।
<laughs> ये है हितांशी।
हेलो।
तो ये फैमिली मेमोरीज है यहाँ पर किड्स रूम में, दोनों बच्चे हैं और उनके साथ में हमारे भी फोटो है। ये वाली जो बीच की फोटो है ये कश्मीर ट्रिप की फोटो है। मैंने आपको मेरी फैमिली बताई थी कश्मीर ट्रिप में। तो किड्स रूम मैंने आपको बताया और ये मास्टर बेडरूम है, ये भी मैंने आपको बताया। ये जगह मैं आपको बताना भूल गया, मेरा ज़्यादा समय यहीं पर कटता है क्योंकि यहाँ पर मैं वीडियो एडिटिंग करता हूँ। ये मेरा डेस्क है और ऊपर यहाँ पर मैंने यूट्यूब का प्ले बटन लगाया हुआ है, सिल्वर प्ले बटन। अगर आपका प्यार इसी तरह रहा तो पास में गोल्डन प्ले बटन भी लग जाएगा। और यहाँ से बाहर का नज़ारा भी मैं आपको दिखाता हूँ।
तो ये रूम की स्टैंडिंग बालकनी से व्यू है बाहर का, काफ़ी बढ़िया नज़ारा दिखता है। लेकिन ये लंबा नहीं चलने वाला है क्योंकि ये सारी बिल्डिंगें बन रही है आगे, तो जब ये ऊपर तक आ जाएगी तो सारा व्यू चला जाएगा। लेकिन अभी छः आठ महीना लगेगा इसको। फ़िलहाल अभी काफ़ी अच्छा व्यू मिलता है। और ये नीचे का गार्डन है जो कि अभी डेवलप हो रहा है, और सोसाइटी को भी डेवलप होने में करीब छः आठ महीने लगेंगे पूरी तरह से। अभी काम चल रहा है सारा। तो रूम की बालकनी मैंने आपको बताई और लिविंग रूम की भी बालकनी मैं आपको बताता हूँ। हालांकि व्यू तो वैसा ही है, लेकिन फिर भी आप देखिए एक बार। यहाँ पर भी मैंने प्लांट लगाए हुए हैं ऊपर, हैंगिंग प्लांट। और ये यहाँ से व्यू है लिविंग रूम से। ये किचन की गैलरी है, वॉश एरिया है किचन का। तो मैंने आपको मेरे घर का housetour करवाया। आशा करता हूँ आपको मेरा घर अच्छा लगा होगा। और काफ़ी शांत जगह पर मैंने घर लिया है, शहर की एकदम बाउंड्री पर है, क्योंकि मुझे शोर शराबा थोड़ा कम पसंद आता है, तो इसीलिए मैं थोड़ा अलग से रहना पसंद करता हूँ। खाने की तैयारी हो रही है, क्या बनाया जा रहा है, क्या बन रहा है मैडम?
dalbati,
वाह क्या बात है। तो आज हम मैडम की हाथ की स्पेशल राजस्थानी dalbati खाने वाले हैं। आज का मेन्यू dalbati है, dalbati विद चूरमा।
चूरमा।
ओके। तो राजस्थानी dalbati से मुझे याद आया, काफ़ी लोग मुझसे पूछते हैं कि मैं प्रॉपर कहाँ से हूँ, मेरा नेटिव कौन सा है, राजस्थान या gujarat. तो वैसे तो मैं सबको यही कहता हूँ कि मैं इंडियन हूँ सबसे पहले। वैसे मेरा जन्म जो है वो अहमदाबाद का है और मेरा बचपन राजस्थान में गुजरा है और लगभग अठारह साल से अभी तक मैं gujarat में हूँ, surat में। तो मेरे पापा राजस्थान से है, मेरी मम्मी भी राजस्थान की है, लेकिन मेरे नाना जी काफ़ी पहले अहमदाबाद आ चुके थे gujarat में, और मेरी मम्मी का बचपन भी gujarat में ही गुजरा है, वहीं पर वो बड़े हुए, वहीं पर शिक्षा ली उन्होंने, और मैं भी अहमदाबाद में ही पैदा हुआ हूँ। तो इसीलिए मैं अपने आप को गुजराती और राजस्थानी दोनों समझता हूँ। तो dalbati का प्रोसेस चालू है, आपको बताते हैं dalbati कैसे बनती है। तो ये बाटी का कुकर है, इस पर बाटी रख दी है, कुछ इस तरह से होता है, तंदूर वाला कुकर है ये।
तो हमारी बाटी तैयार हो रही है और ये प्याज की, टमाटर की और मिर्च की मिक्स चटनी बनेगी और ये दाल का तड़का लगेगा, उसका सामान है। dalbati के साथ हम ये मूंग की छिलके वाली दाल खाते हैं, साथ में थोड़ी सी चने की दाल भी होती है। तो हमारी बाटी बन चुकी है और अच्छे से पक भी चुकी है। अभी इसमें हम डालेंगे घी। यहाँ पर अभी बन रहा है ये चूरमा। बाटी को हम पहले पीसेंगे मिक्सी में, उसके बाद में इसमें गुड़ और घी मिलेगा और ज़्यादा, फिर बनेगा मज़ेदार चूरमा। तो खाना लग चुका है और मज़ेदार dalbati तैयार है। ये है प्योर राजस्थानी dalbati. ये है हमारी बाटी और ये है दाल मसालेदार, साथ में पापड़, मिर्च का अचार और ये प्याज टमाटर की चटनी और ये है चूरमा। तो प्योर राजस्थानी डिश है ये dalbati चूरमा, आज हम खाएंगे। खाएं? चलो। वैसे dalbati हाथ से खाने में ही मज़ा आता है, चम्मच से मज़ा नहीं आता है। काफ़ी लोग इसको स्पून से खाते हैं लेकिन उसमें मज़ा नहीं है। रियल जो मज़ा है वो हाथों से है। तो अभी हम डालेंगे इस पे दाल मज़ेदार। ये प्याज टमाटर की चटनी है मसालेदार, अलग ज़्यादा मसाला चाहिए तो हम ये ले सकते हैं। साथ में ये है हमारी हरी मिर्च, इसमें हम नींबू डालेंगे और साथ में हम लेंगे थोड़ा सा प्याज। गरम गरम है एकदम। तो फटाफट टेस्ट करते हैं dalbati. हम्म, मज़ेदार। तो dalbati खाने में जितना मज़ा आया उससे ज़्यादा मज़ा dalbati खाने के बाद सोने में आया। तो करीब चार बज गए थे खाना खाते खाते और उसके बाद मैं सो गया।
और साढ़े छः बजे मेरी नींद खुली। ढाई घंटे मैंने नींद ली और पता ही नहीं चला कब ढाई घंटे पूरे हो गए। इतनी भयंकर नींद आई। तो dalbati काफ़ी हैवी होती है और साथ में मैंने छाछ भी पी ली थी तो काफ़ी बढ़िया नींद आई मुझे। और अभी मैं उठा हूँ और उठकर मैंने आपको बाहर का नज़ारा दिखाया। इस वक्त सात बज चुके हैं और बाहर दिवाली की काफ़ी रोशनी हुई है तो काफ़ी बढ़िया लग रहा है, नज़ारा काफ़ी बढ़िया दिख रहा है। मैंने आपसे कहा था कि मैं इस वीडियो में एक अनाउंसमेंट करने वाला हूँ। तो बात कुछ ऐसी है कि काफ़ी लंबे समय से मुझे आप लोगों की डिमांड मिल रही है और डिमांड ये है कि मैं वीक में एक ही वीडियो डालता हूँ और काफ़ी टाइम बाद मेरे वीडियो आते हैं। तो आप लोग चाहते हैं कि मैं वीक में एक की जगह दो या तीन वीडियो डालूँ, लेकिन पर्सनली मेरे लिए ये काफ़ी मुश्किल है, लगभग नामुमकिन है, क्योंकि जो वीडियो मैं डाल रहा हूँ, जिस लेंथ के वीडियो में आपको बता रहा हूँ, उस वीडियो को एडिट करने में तीन से चार दिन का समय लगता है। हालांकि मैं भी काफ़ी चाहता हूँ कि वीक में एक की जगह मैं दो वीडियो आपको दे सकूँ, लेकिन इस तरह के लंबे वीडियो वीक में दो देना पॉसिबल नहीं है। तो इसके लिए मैंने एक सॉल्यूशन ढूंढा है और सॉल्यूशन ये है कि मैं एक नया चैनल बना रहा हूँ यूट्यूब पर और इस चैनल में मैं आपको ट्रैवलिंग के दरमियान जो जो मुझे एक्सपीरियंस होते हैं और बिहाइंड द सीन जो जो बातें मैं करता हूँ या जो जो मुझे देखने को मिलता है और जो एक्सपीरियंस मैं लेता हूँ वो आपके साथ शेयर कर पाऊँ। तो इसके लिए मैं एक अलग चैनल बना रहा हूँ और उसके ऊपर ये सारे वीडियो आएंगे। अभी रेगुलर चैनल पे जो वीडियो आ रहे हैं इसी तरह से वीडियो आते रहेंगे, लेकिन नए चैनल के ऊपर आपको थोड़े पर्सनल टच वाले वीडियो देखने को मिलेंगे। हालांकि उस पर जो वीडियो आएंगे वो इतने लंबे नहीं होंगे, वो नॉर्मल और शॉर्ट वीडियो होंगे करीब आठ से दस मिनट के। तो इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मैं आपको चैनल की लिंक दे रहा हूँ, आप लिंक पर जाकर चैनल को Subscribe कर देना और घंटी का बटन जरूर दबाना और ऑल प्रेस कर देना ताकि जब भी मैं वीडियो डालूँ तो आपको नोटिफिकेशन मिल जाए। और मुझे लगता है काफ़ी अच्छा एक्सपीरियंस होगा ये हम सबका, मेरा भी और आपका भी, क्योंकि काफ़ी सारी बातें हैं जो मैं आपके साथ शेयर करना चाहता हूँ, जो मैं वहाँ पर करूँगा, उस नए चैनल पर करूँगा। हालांकि आप में से कुछ लोगों के मन में ये सवाल उठ रहा होगा कि मैं इसी चैनल पर ये सारे वीडियो क्यों नहीं डाल रहा हूँ। तो बात ऐसी है कि सभी लोग इस तरह का कंटेंट देखना पसंद नहीं करते हैं। जो बीटीएस वीडियो होते हैं, जो पर्सनल टच के वीडियो होते हैं, उसके लिए रेगुलर ऑडियंस चाहिए। तो अभी काफ़ी ऑडियंस मेरी रेगुलर है जो चाहती है कि मैं रेगुलर वीडियो डालूं, तो उनके लिए मैं अलग से चैनल बना रहा हूँ। बाकी ये जो चैनल है इस पर इसी तरह के सारे वीडियो आते रहेंगे जो आ रहे हैं। तो ये अनाउंसमेंट थी जो मैंने आपको बताई और आपको बताने का ये सबसे सही समय मुझे लगा दिवाली का समय, जहाँ कुछ नया होना चाहिए। तो ये नई शुरुआत मैं कर रहा हूँ और आशा करता हूँ आप लोगों को काफ़ी पसंद आएगा, आप लोगों का काफ़ी प्यार मिलेगा मुझे। तो इसी के साथ इस वीडियो को ख़त्म करते हैं। दिवाली की आपको एक बार फिर से ढेर सारी शुभकामनाएं और आने वाला नया वर्ष आपके जीवन में नई खुशियां लेकर आए, आप स्वस्थ रहे, व्यस्त रहे, मस्त रहे, ऐसी मेरी कामना है। दिवाली के व्यस्त समय में वीडियो देखने के लिए आपका बहुत बहुत शुक्रिया, धन्यवाद, आपने समय निकाला उसके लिए। और फिर मिलेंगे अगले वीडियो में, तब तक के लिए अपना और अपनों का खास ध्यान रखो, खास करके बच्चों का। दिवाली का समय है, इसके लिए आप जो हैप्पी दिवाली।